वेल्ट सब्सक्राइब गाइज वरेकम तो जेकेस भी अनलीं टिटोरियल मैं हूं सतीश और आज के इस इंपॉर्टन लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं थियोरीज ओफ सुसाइटी के बारे में वेल आप सभी लोग जानते हैं हमने अपना जो यूनिट वन का जो टॉपिक वन है जिसमें हमने कवर करा आपके सुसाइटी देन फिर हमने बात करी कॉमिनिटी की ठीक है फिर उसके बाद लास्ट में हमने बात करी किसकी एस्सोशिएशन की ओल एक तो इन तीनों चीजों के फोल हमने मिनिंग पड़े दैन उसके बाद हमने उसके डेफिनेशन पड़ी दन फीचर पड़े दन टाइप पड़ी और फिर हमने एमसी क्यूज लगाए ठीक है यह सीक्वेंस में हमने इसलिए करा क्योंकि आपके सुसाइटी के अंदर ही आपकी कॉमिनिटी आती है एक ए हमने पैस उसके बाद करें 독s में लिह में मनें मतलबC2 प्रेफ्रेटी कि ने दी है ले भी जो वी एंदर्प परस्पेक्टिव रहें हैं वो घ्यूसर वीडियो मर्हां कावर करेंगे लेक्ट तो मुझे वमीध है कि आपको बहुत अच्छे से समाझ आएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दू कि जिन बचों ने अभी तक हमारा फिमेल सुपरवाइजर का कोर्स जोई नहीं करा उनको मैं क्लेरली बता दू यूट्यूब पे हम लोग कंप्लीट कोर्स नहीं करवाएंगे हम सिर्फ आपको एक चीज की मैं गरंटी देता हूं कि मैं जो आपको करवाओंगा आपको उसके इलावा कुछ भी नहीं पढ़ना क्योंकि मैं खुद चीजों को चांट के आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूं विद क्रिस्टल क्लियर कंसेप्ट सो डैट कि आपको खुद अपना फिर बोल देता हूं यह इसी है लेकिन कंफ्यूजिंग आ जहां पर आपको एक जगा सोसाइटी का मिनिंग समझ आएगा ना वहीं दूसरी तरफ कॉम्मिनेटी पढ़ोगे आपको कंफ्यूज होगी है मतब 90 परसेंट चीज़ें सेम होती है तो मेरा जो में मक्सेद है वह जो है कि आप लोगों के कंसेप्ट को इस तरह से क्लियर कर दूं कि आप इमेडेटली बताओ कि यह बात सुसाइटी की हो रही कॉम्मिनेटी की हो रही यह आस्ोसेशन की हो रही है मैंने बहुत सारी वीडियो अपडेट करी यूट्यूब पे जिसका में मक्साद यही है कि आप लोगों को पता लगेगी मैं किस तरह का content बहां डाल रहा हूँ ठीक है तो अगर कोई इंसान YouTube पे अपडेट मतब देख रहा है तो उसको मैं बोल दोगी YouTube पे पूरा content अपडेट नहीं होगा सारा content हमारे paid course में update होगा ठीक है और paid course में हम सारी चीज़े जो है वो update करेंगे और paid course में आपको proper तरीके से lectures then उसके बाद notes then उसके बाद MCQs then उसके बाद आपके test यह proper तरीके से करे जाएंगे so that कि आपका concise material then revision then practice यह सारी चीज़े cover और finally आप लोगों को जो मैंने 100% selection का वादा किया है वो आपकी यहां से हो जाए ठीक है तो अगर आप सिर्फ lecture पड़ोगे या सिर्फ आप notes बनाओगे तो उससे काम नहीं चलने वाला मैं पहले बतारू अगर आप चीज़ों को practice नही exam में पूछ जा सकते हैं ठीक है तो जितने भी candidate जोनोना भी course join नहीं करा वो मुझे message कर सकते हैं मेरे whatsapp number 7006332724 पर और इस number पर message करने के बाद आपको क्या लिखना simple लिखना supervisor आपको लिखना supervisor course जैसे आप supervisor course लिखोगे आपको immediately जो link अभो मिल जाएगा otherwise आप directly हमारी app यह जो अगर आपको in case कोई problem हाती को समझने आता तो आप फिर मुझे इस number पर message करो मेरे whatsapp number मैं यहां लिख देता हूँ 7006332724 जैसे आप इस number पर message करेंगे आपको supervisor course लिखना है आपको सारी detail मिल जाएगी मैं फिर से एक चीज बोलता हूँ कि यह best course आहने वाला और मैं आप लोगो की selection के लिए fruitful प्राने के लिए ठीक है तो अभी message करो जाइन करो चलिए अब हम बात करते हैं देखो मैं आपको इक चीज बता दो यहां पे हम लोग बात करने वाले है theories of society की जो different sociologists ने दी है ठीक है अब basically मैं बताऊं कि यह जो theories of society है sociology में अब sociology क्या है sociology basically is a study of society मैंने पहले दिन नहीं बताया था sociology जो है that's a subject that's a study of society ओके अब यह जो theories दी गई है इसका main मकसद क्या है चलिए उसके बाद मताते हैं अब यह जो theories ना basically यह क्या है यह theories framework है मतलब एक सोच है जो explain करती है social phenomena को ठीक है social phenomena's phenomena's क्या होते है phenomena's होगे जैसे आप लोगों social institutions होगे ठीक है यह जितने भी चीज़ा सवाइटी में आप देखते हो आप लोगों की यह marriage परस्पेक्टिफ ठीक है functionalist theory और उसके बाद conflict perspective perspective बोल सकते हैं आप लोग व्यूग ठीक है perspective का मतलब होता है view मतलब मेरा क्या view है चीज़ को लेके ठीक है मेरा क्या perspective है उस चीज़ को लेके ठीक है पहली जो थेयोरी हमने पढ़ने है वह है functionalist theory दूसरी हमने पढ़ने यह conflict theory conflict perspective और लास्ट में जो थर्ड नमबर पर है that is symbolic interaction perspective मतलब symbolic interaction interaction theory ओके तो चली यह जो ऊपर लिखा है नहीं इस जस्टा इंट्रोड़क्शन इसमें बात सिर्फ इन्होंने यह बोली है इसमें यह बोला गया है कि जो और बाकि सारी जो चीज़ें किस तरह से और्गनाइज्ड है किस तरह से इनको मेंटेन किया गया है और वक्त के साथ में किस तरह से चीज़ें जो है वो होना चाहिए स्टुडेंट का देटिस कि आपके दिमाग जो है ना वह खुल जाए आपका से लिखने से पर पास नहीं होगा पीडियाफ को प्रिंट आट पर पास नहीं है अगर चीजों को दिमाग पर नहीं है देको रट्टा मारने से कुछ भी नहीं होने वाला चीज़ो को समझो और मैं जाने पर ही फोकस करता हूं तो अभी यह जो फॉर्स वाला हमारा पोश्यन है इसमें मैंने हमने क्या देखा कि हर एक सुशॉलिजिस्ट का अलग परस्पेक्टिव है सुसाइटी को लेके हर अलग तरह से वह सुसाइटी को देखते हैं अब उनके देखने क जो नजरिया है वो हम पढ़ेंगे इस प्रने पॉरिस में रिस्पेक्टिव या परसपेक्टिव तलग की देखो एक चीज़ पहले याद रखने है बाई यह जो functionalist perspective होता है, इसी को functionalism, देखो perspective का मतलब view, इसको तो छोड़ दो आप, आप view बोलो, theory बोलो, ठीक है, समाज आई, perspective का मतलब हो गया view, अच्छे यह जो functionalist है न, इसको आप लोग functionalism भी बोल सकते हो, अगर कहीं पे आपको functionalist की जगा, functionalism आ जाए, तो भाई, confused मत हो जाना कि यह क्या हो गया, ठीक है, यह दोनों एक ही चीज़ है, दोनों के एक ही नाम है, ठीक है, तो वही चीज़ लिखे, यह जो functionalist perspective है, इसको functionalism भी बोला जाता है, और यह किसका, मतलब यह एक major theoretical perspective है, sociology में, अब theoretical क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि society में, society बोल रहा हूँ, मतलब जो भी social sciences है, उसमें जो भी experiment किया जाते है, वो theoretical basis पे ही किया जाते है, ठीक है, क्योंकि that is, that's experiment being happen on humans, तो humans के ऊपर, मतलब आप उनके observation के basis पे ही, उनके जो भी उनके पर experiment है, वो करते हो, so that's why यह लिखा है कि यह जो functionalist perspective है, यह एक बहुत major theoretical perspective है, view है, sociology में, और इसका origin जो ह जो है, वो किन के काम से हुआ, मतलब किनोंने करा है, functionalist theory जो है, किनोने दी है, that is, email Durkheim, जीक है, it has origin in the work of email Durkheim, मतलब इसका origin है, this functionalist theory का origin है, यह कहां से हुआ, in the work of email Durkheim, तो मतलब in short आप यह कह सकते हैं, यह functionalist theory है, email Durkheim ने दी है, okay, clear है, तो हमने इस वाले first part में हमने क्य हैं पड़ा कि जो फंक्शलिस्ट दिखू उ पर बोल दिया कि फंक्शलिस्ट पर्सप्पेक्टिव को ही परस्पेक्टीव लिए कि सोसाइटी जो है वो क्या है कंप्लेक्स सिस्टम है इंटर रिलेटेड पार्ट्स का मतलब सुसाइटी जो है वो क्या मतलब है मुझे किसने कोशिन पूचता है सब कंप्लेक्स का मतलब होता है डिफिकल्ट ठीक है जटिल जिसे हिंदी में बोलते हैं डिफिकल्ट आप लोग बोल सकता है मुश्किल मुश्किल मतलब ठाइड वेरी हार्ड टू अंडर्स्टैंड क्योंकि सुसाइटी जो है उसमें इतनी सारी इंट्र एकल्पल बात करें हम लोग सुसाइटी में अपी एक डिफिर्ण डिफ्रेड डिफिर्ण्स रिलेश्ट है हम लोगों के आपस में वो कुछ हमारे मतलब बलट बेस्ट हैं कुछ ऐसे बने हुए हैं उसके बाद हमारी खुट जिन्दगी में certificates, ये वो, तो वही चीज बोले गए है कि society जो है, वो क्या है, society complex system है, interrelated parts का, ठीक है, और जिसमें हर एक part जो है, वो अपना function perform करता है, ताकि पूरी की, पूरी society की, जो stability है, और harmony है, वो stable रह सके, ठीक है, किसके लिए contribute करते हैं, बतब जितने भी interrelated part है, जितना भी interrelated complex system है, society का, each performing function, बता हर एक part जो है, वो अच्छे से perform करता है, function करता है, ताकि overall stability और harmony जो है, society की, वो बनी रहे, clear, ये एक छोटा सा concept, जो आपको समझना है, functionalism में, बस, यही समझना, और कुछ नहीं समझना, clear, तो functionalism में, मैं again, आपको explain कर देता हूं, कि हमने functionalist perspective को ही functionalism बोला जाता है, दूसरा मैंने कहा, कि ये जो functionalism, ये functionalist perspective है, ये किसका काम है, email durkheem का काम है, और तीसरी मैंने आपको functionalism की जो definition है, मतलब इस theory में क्या action में बोला गया है, वो मैंने आपको पढ़ाया, कि इस में बोला गया है कि society जो है, वो complex system है, interrupted, interrelated parts का, ठीक ह और वो जितने भी parts हैं, वो सारे के सारे क्या करते हैं, अपना अपना काम जो है, वो करते हैं, so that कि society में overall stability and harmony जो है, वो बनी रहे हैं, clear है, clear है, जैसे for example, आप लोगों के, इंस्ट्यूशन के अगर हम बात करते हैं, तो जैसे marriage है, ठीक है, marriage है, kinship हमारे relative relation, मतलब kinship में हम लोग relatives के बारे में पढ़ेंगे, blood relation या, other relation जो होते हैं, मतलब यह जो relations हो गया, यह जो marriage हो गया, यह हमारा education system हो गया, ठीक है, school, colleges, मतलब हर एक चीज, कितनी जारा एक इंसान की जिन्दीगी में, एक personal life में, कितनी सारी चीजें जो होती है, एक दूसरे के साथ interrelated होती है, मतलब आप चाहो या ना चाहो आपकी शादी होनी है, तो यह social norma तो होनी है, ठीक है, पढ़ना है, आपको तो पढ़ना है, अगर relative आपके हैं, तो आपको उनके साथ वैसा behave करना है, जैसा expect करती है society, अब ऐसा नहीं है कि मैं बोलूँ कि भाई, अच्छे तो मेरा भाई है, मैं मानता है इन तुझे, ऐसा तो हो नहीं चकता, तो in short कहने के मतलब यह है कि society में, society में बहुत ही complex system है, जो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, और वो सारे के सारे जो system है, वो इस तरह से काम करता है, coordinate करता है, perform करता है, so that कि society का जो balance है, जो harmony है, stability है, वो बनी रहे, ठीक है, यह सारी चीज़े functionalism में बोली गई है, मतलब इस theory का main point यह है, यह perspective है इसका, clear? अब वहीं पर लिखा है इन्होंने, for example, functionalism का इन्होंने for example किया, जैसे हमारी family हो गी, ठीक है, family, वही मैंने relation की example देता है, education हो गया हमारा, वही मैंने जो school की example दी, and religion हो गया, तो यह जो, इनको as a institution जो है, वो देखा जाता है, जो basically help करता है, individual को socialize करने में, और उनकी need को meet करने में, socialize का मतलब होता है, जब इनसान जब बचपन से लेकर बड़े होने तक, जो वो सीखता है, society से, उस चीज़ को बोला जाता है, socialization, ठीक है, और यह हम इसके उपर deep एक पूरा topic है, जो मैं अच्छे से आपको पढ़ाऊँगा, तो समझ आ गए, कि हम लोगों की life में, हमारी family से लेकर, देन उसके बाद हमारी education, फिर उसके बाद हमारी marriage, यह सब चीज़ें जो है ना, यह society में create की गई है, और यह सारी चीज़ें एक दूसरे से interrelated है, और इनी सब चीज़ों की वज़ा से क्या होता है, मतलब इनी सब चीज़ों के function, अच्छे से function करने से, कोडिनेट करने से, हमारी जो society है, उसमें stability है, उसमें harmony वो बनी होई है, clear है, तो यह basically view था किसका, यह view था, functionalism perspective का, first theory जो हम पढ़ रहे हैं, और मुझे उमीद है कि यह आपको view जो है, वो clear हो गया होगा, clear है, अब हम बात करते हैं, functionalism theory, basically, दो types क्यों होती है, एक होती है, manifest function, और दूसरा होता, latent function, manifest function में वो functions होता है, जो clearly दिखते हैं, जो खुद बनाये जाते हैं, intended का मतलब होता है, जो खुद plan किये जाते हैं, ठीक है, और जो commonly recognized होते हैं, मतलब सभी पता है, कैसे है, क्या है, जैसे, for example, अगर हम देखे, manifest function, जैसे school आप जाते हो, ठीक है, school आप जाते हो, तो वहाँ पे कुछ rules regulations बनाये हुएं, clear है, पूरे proper तरीके से, कि बच्चा जो है, वो आएगा, पढ़ेगा, teachers इस तरह से पढ़ाएंगे, तो ये तो हो गया, जो हमें दिख रहा है, जो commonly बनाया हुआ है, लेकिन कुछ ऐसे function भी होते हैं, जो हमें latent functions वो होते हैं, जो unrecognized होते हैं, जो plan किये हुए नहीं होते हैं, लेकिन ये functions भी perform होते हैं, ठीक है, और जैसे for example, मैंने आपको manifest function में, आपको school के बारे में example दी कि वहाँ पे rules, proper function जो है, वो बनाय हुए होते हैं, manifest function मतलब, वहाँ पे functions बनाय हुए होते हैं, Latin functions वो functions होते हैं, जैसे for example, बच्चा school गया, अब school जाके वो पढ़ेगा तो ठीक है, लेकिन एक दूसरे को देखना, एक दूसरे को judge करना, observe करना, एक दूसरे के साथ community बना के गपे शपे मारना, ठीक है, तो ये भी तो कहीं ना कि इंडिरेक्टली हो ही रहा है, ठीक है, लाज कि ये this is not clearly planned नहीं किया हूँ, फिर भी ये होता है वहाँ पे schools में, तो इस तरह के functions को क्या बोला जाता है, latent function, अब clear हुआ, दो types के functions कोन कोन से होते हैं, एक manifest function, manifest मतलब जो clearly दिखता है, जो बनाये जाते हैं, society द्वारा, खुद plan किये जाते हैं, so that कि एक, अच्छा, एक outcome result हो society के उपर, और latent function के भी जो outcomes होते हैं, वो positive होते हैं, लेकिन ये उस तरह से unattended होते हैं, मतलब clearly खुद plan किये हुए नहीं होते हैं, ये बच्चा को देख के सुनके उस तरह से बनाता है, clear है, तो ये लिखा हुआ यहाँ पे, unintended होते हैं, often hidden होते हैं, इसके consequences, ठीक है, clear है, functionalism के types पता लगे, अब हम बात करते हैं, functionalism की main problems, देखो functionalism की जो problems है, वो ये कि functionalism जो है, वो completely institution पर focus करता है, okay, मतलब in short, जैसे functionalism का जो theory है, वो सारा का सारा किस चीज़ पर based है, सारा का सारा institution की based पर है, जैसे marriage, जैसे families हो गया, education हो गया, okay, तो इनके कहने का मतलब यह है कि जितने भी institution है, वो सारे work करते हैं, ताकि society में stability बन सके, लेकिन functionalism में इन्हों ने individual को importance नहीं दिया हुआ, ठीक है, individual को importance नहीं दिया हुआ, यह इसका पहला problem है, और दूसरा problem जो है कि functionalism जो है ना, वो largely, मतलब बड़े level पे सिर्फ इन्हों ने society के institution पे ही focus करा, लेकिन वो जो social change और conflict जो रहता है, मतलब society में जो एक दूसरे के साथ मन मुटाब रहता है, वो उस चीज के उपर इन्हों ने काम नहीं करा, अब उस मन मुटाब की वज़ा से जो social changes आती है, उसके उपर ये functionalism जो है, functionalism theory perspective जो है, उसने उसको नहीं देखा, ठीक है, clear है, functionalism theory क्या ह एक्स्प्लेइन हो गया, मुझे उमीद है कि बहुत अच्छे से आपको समझ आ गया होगा, चीक है, देखो मैं आपको इस चीज बता हूँ, functionalism theory को मैं कर सकता हूँ, बट मुझे पता है, उन words का कोई मतलब नहीं है, अगर आपको concept clear नहीं है, तो इसलिए मेरा main मक्सद होता कि आपको simple question पूछा जाएगा, exam है, which of the following theory describes that society is based on a complex system that work accordingly to maintain the stability of society and harmony, तो आपको simple पता लग जाएगा, यह जो theory है, यह जो theory है, यह आपने किस में बढ़ी है, यह functionalism theory में बढ़ी है, तो आप सीधा क्लिक टिक करो हूँ, वहीं पर functionalism theory में दूसरा question इसलिए आ सकता है, कि functionalism theory which sociologist, तो क्या अंसराएगा, email दुर्खीम, ठीक है, यह दो तरह की question आपको exam में पूछे जा सकते हैं, इसी तरह से, ठीक है, यह functionalist theory में दो तरह की question पूछे जा सकते हैं, जो मैंने अभी आपको explain कर दिया, ओके, चली, अब हम next बढ़ते हैं, हमारी theory जो है next, that is conflict perspective, ठीक है, perspective point of view से क्या है, इन्होंने किस तरह से society को देखते हैं, वो हम पढ़ते हैं, पहली तो यह जो perspective है, यह जो conflict theory है, यह किस का काम है, मतब किनो, इनका, यह काल माक्स जो है, काल माक्स नहीं यह theory जो है, वो दी है, clear, conflict theory जो है, यह काल माक्स त्वारा दी गई है, clear, अब इस में, क conflict theory में किस तरह से society को देखा जाता है, चली, अब इनके accordingly, मतब काल माक्स जो आरा society को किस तरह से देखा जाता है, who saw society as fragmented, fragmented होता है, छोटे-छोटे pieces में divide होना, ठीक है, fragmented मतब into small pieces, fragmented है, into groups, ठीक है, अब society जो है, वो क्या है, मतब काल माक्स accordingly, is conflict perspective theory के accordingly, society जो है, वो different different groups मे बटी होई है, जो compete कर रही है, मतब एक दूसरे के साथ जिदो जयद कर रही है, ताकि social और economic resources को ले के, मतलब, जैसे for example, आपने एक चीज़ देखी, society में basically क्या है, कि हर एक इनसान जो है, वो लगा पड़ा है, अपना जी जान लगा रहा है, अपने लिए, एक social economic resources को उकठा करने के लिए, ठीक है, तो वही चीज़ यहां पे explain करी गई है, अब यहां पे rich poor हो गया, ठीक है, जैसे एक होता है, बहुत अच्छे खासे, कुछ लोग होता है, बड़े oppressive type के, कुछ होते हैं, जिनके पास powerball खतरनाग होती है, कुछ ऐसे बचारे मतलब oppressed हैं, तो वो सारी के सारी चीज़ें जो है, वो किस थेजरी में पढ़ते हैं, वो conflict theory में पढ़ते हैं, ठीक है, तो हमने यी जो पहला वाला paragraph इसमें क्या पड़ा, and economic sources के लिए वो एक दूसरे के साथ conflict कर रहे हैं एक दूसरे के साथ compete कर रहे हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं में इसके conflict theory के जो highlight है तो इसमें basically लिखा है कि किस तरह से जो लोग जादा power में है privilege है वो किस तरह से exploit कर रहे हैं कि जो oppressed है जिनके पास बहुत थोड़ा है कम है और इसी चीज़ की वज़ा से how social change is driven by collective resistant and struggle ठीक है तो कहने का मतलब यह जो conflict theory है यह highlight करती है कि किस तरह से वो लोग जिनके पास बहुत जादा power है या बहुत जादा privilege है वो लोग किस तरह से exploit कर रहे हैं उन लोगों को जो लोग oppressed है मतलब हताश है और जिनके पास बहुत थोड़ा है और किस तरह से मतलब सभी लोग जो मिलके अपने हक के लिए जो लोग struggle कर रहे हैं और रिजिस्ट कर रहे हैं वो किस तरह से social change उसकी वज़ा से हो रहा है वो सारी चीज़ें जो है वो हम इस conflict theory में वो चीज़ें highlight की जाती है जा की गई है अब जैसे for example लिखा हुआ conflict theory explain the persistent persistence होता है continuously ठीक है यह जो मतलब conflict theory explain करता है इस gender class and racial inequality को लेके and the social moments that challenge them मतलब आपकी इस social conflict theory है यह क्या explain करते हैं मतलब जो सदियों से चलता हुआ रहा है gender inequality class inequality racial inequality और जो moments रही है जो मतलब इसके खिलाफ जो moments रही है ताकि चीज़ों को चेंज किया जाए तो यह सारी के सारी चीज़ें जो ही कहां बढ़ते हैं हम लोग conflict perspective conflict theory में जो किसके दौरा दी गई है काल्मक्स दौरा दी गई है अब यहां से दो कुश्चन किस तरह से बन सकते हैं सुरिए पहला कुश्चन तो बनेगा कि हो गेव दिस सब्सक्राइब काल्मक्स अब दूसरा जो चीज़ है वह यह है कि conflict theory इस बेस्ट ऑन वर्ट तो conflicts theory basically किसके उपर बेस्ट है डेट इस ओन दी अगर फॉर इस तरह से पूछा जाए कि विच फॉल्विंग तुरी सेज डिस्क्राइब सुसाइटी आज फ्रेग्मेंटे इन्टु पार्ट एन कंपीट फॉर सोचल अनिक्नोमिक सोचिस तो क्या आंसर आएगा आंसर आएगा conflict perspective and conflict theory clear यहां तक मुझे उमीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होगा चले अब हम बढ़ते हैं नेक्स चीज़ की तरफ नेक्स जो conflict theory की में प्रॉब्लम देखो जैसे फंच्छलिजम ने हमने में प्रॉब्लम बढ़ी तो फंच्छलिजम में क्या था कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ सोचल इंस्टूशन पर फोकस नहीं करा ठीक है उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अच्छ इसके सबसे वड़ी प्रॉब्लम थी ठीक है और वहीं पर धूसरा जो इनका प्रॉब्लम यह कि इन्होंने सुकर्च को explain नहीं करा कि किस तरह से से सब्चाइटी एक दूसरे के साथ हल्ड है तो नेक्स जो इनका प्रॉब्लम वह यह था कि इन्होंने सिर्फ और सिरफ इन्होंने स्टेटस क्यूज को मतलब होता है ग्सेस्टिंग स्टेट अफिर मतलब जो एक्जिस्टिंग सेट होती है किए६ झीज की तो इसके उपर पर फोकन जो था वो नहीं करा इंहोंने पुरान जो सब्सक्रव्ण रिट्र टीज्वन चलती यह ती ज slots के उपर काम करा और उस टाइम से ले, जो भी social moments हो रही थी conflict theory में सिर्फ उसी चीज़ के उपर बात करेंगे तो इसलिए यह तीन जो है वह जो मेन problems conflict theory में देखे जाती है clear है यहां तक कोई doubt मैंने आपको theory भी पढ़ाई उसके related आने वाले questions के answer भी आपको दिए अब next पढ़ते हैं next जो है वह हमारा symbolic interaction theory अब symbolic जो वर्ड है आपको पता लग गया होगा it's a symbol ठीक है परतीक जैसे फर example आपको जैसे जैसे डॉग हो गया डॉग क्या है डॉग सिंबल है किसका एक फ्रेंड फ्रेंशिप का हो गया यह एक kind-hearted हो गया मतलब और दूसरा जो है यह हो गया interaction मतलब interaction का मतलब आपकी इंसान से किस तरह से interact करते हो ठीक है उसको बोला जाता है तो यहां पर different मतलब symbolic basis पर जो interaction जो होती है वो सारी मतलब होती है society में वो हम लोग इस theory में पढ़ेंगे ठीक है अब मैं आपको एक example के साथ ही इस theory की start करता हूं सोधार की आपको confusion आओ यहां पर लिखा symbol और interaction अब इसी को में example देता हूं जैसे for example एक इंसान है एक बंदा है ठीक है वो जाता office तो office में जब वो office जो है उसको एक symbol मानते है ठीक है अब वो जो office जाता है तो office में उसको इंटरेक्शन होता है behave होता है बाचित करने का तरीका होता है वो different होता है suppose को वही बंदा पिकनिक गया हुआ है तो पिकनिक जो है that is another symbol ठीक है और पिकनिक में जाके उसके behavior obviously अलग होंगे जैसे for example school में हम देखते है कि एक जो student होता है यह एक teacher जो होता है उतका जो schoolman को अलग होता है ठीक है तो मतलब स्कूल को अगर हम as a symbol लें तो वहां पर जो interaction हो रही है teacher की student के साथ यह student की teacher के साथ वो अलग होती है suppose गोरो वही school पिकनिक जा रहा है वही पर वही बच्चे वही teacher एक दूसरे के साथ नाच रहे हैं तो मतलब वहां पर एक अलग interaction होना शुरू हुआ तो यही चीज़ें इस particular theory में explain करी गई है symbolic interaction theory तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह symbolic interaction theory है यह किनके द्वारा दी गई है यह basically जो symbolic interaction जो त्योरी है यह George Herbert Mead और Charles Horton Koolet द्वारा दी गई है ठीक हो लिख देते हैं इसका नाम George Herbert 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 Mead and Charles Horton Koolet Charles Horton Koolet यह दो बंदे जिनके द्वारा यह जो symbolic interaction theory जो हो दी गई है ठीक है अब इस interaction theory को symbolic interactionism भी बोला जाता है ठीक है symbolic symbolic interaction perspective को आप लोग symbolic interactionism भी बोल सकते हैं ठीक है ये भी major framework है मतब sociological theory का society की theory का ठीक है तो ये basic ऐसे लिखा हुआ है कि ये भी बहुत बड़ी theory है जिसको हम पढ़ते हैं आपको सरफ क्या पढ़ना है symbolic interaction perspective जो है उसको symbolic interactionism भी बोला जाता है और मैं अलड़ी इसको बहुत अच्छे से first time पर ही example के दोर पर समझा चुका हूँ अब यहां पर क्या लिखा है कि symbolic interactionism जो होता है इसमें क्या है कि people जो है वो यूज करते हैं symbol को जैसे language हो गया gesture हो गया objects हो गया ताकि उस हिसाब से मतब create कर सके share कर सके meaning को और एक दूसरे के साथ interact कर सके जो मैं आपको explain कर चुका हूँ ठीक है मतब लोग जो है वो symbol के accordingly चाहे symbol कुछ भी हो सकता है जगाभी हो सकती है को अबजक्ट भी हो सकता है language भी हो सब्सक्राइब का करते हो भी अलग हो सकते है तो होगaster होंगे पार्टी के टाइंपर बोगोंगे बड़ आप जब काम कर रहे हो तो यह लग है तो आपके जो इंटरेक्शन जो मेनिंगे एक दूसरे के साथ वह अलग होंगे क्लियर समझा गई जो मैंने आपको पिकनी की एक्जांपल दिया ओफिस की एक्जांपल दिया क्लियर होगा आपको चलिए अब इसमें क्या है सिंबॉलिंग इंट्रेक्शन थियोरी में क्या है यह इंफसाइज करता है इंपॉर्टेंस ओफ इंड्यिजिव अजन्सी को मतलब वहां आपने फंक्षन फंक्शन थियुक्षिंके बारे में पड़ा उसके बाद हमने जब कण्फिक्ट पड़ा तो इसके बारे में पड़ा एक ग्रूप जो बहुत जादा पावरफुल है और किस ताना से वह एक्ष् importance देता है ठीक है जो actual में क्या करता है social reality को shape देता है ठीक है वह चीज़ यहां पर लेकिए symbolic interaction जो है वो study करता है कि किस तरह से लोग जो है वो एक दूस्त मतब construct करते हैं बनाते हैं negotiate करते हैं बातचीत करते हैं अपनी identity अपने role अपने status के accordingly through social interaction ठीक है clear तो in short कहने का मतलब यह कि लोग जो है symbolic interaction में यह पड़ा जाता है कि किस तरह से लोग जो है वो ना अपने identity role और status के accordingly negotiate करते हैं किसमें social interaction में ठीक है clear जैसे for example मेरा कहने का मतलब यह कि identity role और status accordingly जैसे suppose एक जो CEO है company का तो company में तो CEO है बट वहां पर company में उसकी identity उसकी जो status role जो है वो different है लेकिन वही बंदा जब किसी अलग पिकनिक में चला गया तो फिर सभी लोग यार दोस्तों की तरह है तो वही चीज लिखी गई है कि people जो है वह negotiate करता है construct करता है on the basic symbolic theory में through social interaction ठीक है इसके गहराई में आपको कुछने की ज़रूरत नहीं कि word जाने की ज़रूरत नहीं है बैदने सिर्फ आपको यह बोला है कि social interaction में आपको सिर्फ और सिर्फ चीजों का ध्यान रखना है कि लोग जो है वो यूज करते हैं symbols को जैसे language gesture objectives हो गया so that कि उसके accordingly people can interact with each other बस इसी चीज को याद रखना पूरी पूरी theory इसी पर है ठीक है अब देखें इस में example क्या है कि symbolic interaction जो है can explain how people present themselves different and different situation वही मैंने बता है ठीक है अब symbolic interaction की जो theory है उसके example के अगर मैं बात करूँ क्या लिखा हुआ है कि symbolic interaction जो है उसमें explain किया जाते है कि लोग जो है वो अपने आपको different different situation में differently present करते हैं जैसे एक teacher जो है school में अलग तरह से represent करेगा अपने आपको वहीं जब पिक्निक जाएगा वो नाचेगा भी गाएगा भी वह चीज़े class में नहीं कर सकता हो भाई समझ रहे हो ना तो वहीं चीज़े हम लोगों ने पढ़ी है symbolic interaction में and उसके बाद लिखा है कि किस तरह से they can manage their impression and emotions जाहिर सी बात है वहीं चीज़े मैंने already explained कर दिया कि teacher जो है school में उसके emotions उनके इंप्रेशन होंगे वह अलग होंगे जब वह पिकनिक जाएगा अपने बच्चों के बीच में वह नाचेगा भी गाएगा भी तो उस टाइम पर उसके जो impression है emotions है वह different होगे clear होगे यहां तक मुझा में था बहुत अच्छे समझ भी आगा ठीक है चली अब हम हम बात करते हैं हमने जो ऊपर थेयोरी पढ़ी sociology की related with society उसके बाद वो में थी जो हमने तीन उपर पढ़ी ना कुछ और आपको पता होना चाहिए कहीं पर अगर आप देख लो तो फिर आप मुझे बार-बार मेसेज करोगे यह क्या है क्या है क्या है इसलिए मैं इसको add-on कर दिया और थोड़ा पूता हम देख लेता है दो फैमिनिस थिएरी में क्या है ढ्निस प्द्द फीमेल पता लगए हट कर ना में तो मतलत पहले टाइम पर इनको इतनी प्रिफिलस नहीं ती जिसमें इनका में जो काम था मतलब इन्होंने अनलाई यह में तीए यह दिस वूज आओव दी स्टेटॉस औ विमिन एन सुसाइटी और फेमिनिस थी जो थी वह में ली कंसर्ण थी किसके साथ मतलब विमेंस को एक हाइलाइट देने वो में जो इसको बराबर देना चाहिए तो इस फेमिनिस टीरी वह विज्ट का वाज बनना विमेंस की प्रवलेश करना और विमन जो भी कांट्रीबूट करती हैं उसे पॉइंस को फाइलाइट करना ठीक यह सब था आपकी फेमिनिस टीरी में और यह सिर्फ आपको इतना ज़्याद है इसको सीरिस लेने जोड़ती है अब नेक्स जो है देट इस क्रिटीकल ठीकल ठीक्रिकल ठीक्रिकल ठीक्रिक्ट अपने अपने अंसर में जब तक आप इसी तरह से सुसाइटी में जो लोग कुछ अच्छी चीज़ों की तरफ देखते हैं ध्यान देते हैं वहीं पर कुछ आज़ी जिनका में काम होता है वहां की ब्रहीं डूड़ना तो यह जो जो पर बेस्ट है तो मतलब इसका जो में नहीं होता था वो क्रिटीक्स को फाइ उनको क्रिटीक्स करना जो उसको डूड़ना ठीक है तो यह इतनी ज्यादा इंपॉर्टन नहीं हो इसे मैं सर्फ ऐसे आपको बता रहो ताकि आप लोगों को पता लग चाहिए दन उसके बाद लेवलिंग त्योरी लेवलिंग त्योरी की मोस्ट इंपॉर्टन एप्रोच ह अगर आई भी तो जब आपको क्रिमिनल वर्ड दिखे गाना तो वहां पर आप इसको टिक कर देना लेकिन 99.9999% चांसे है कि यह नहीं आएगी क्योंकि कभी भी क्रिमिनल और यह सब चीजें एक्जाम में पूछने आती जब भी एक्जाम में चीजें पूछेंगी यह तो सब्सक्राइब किस तरह से इंसान बच्पन से लेकर बड़े होने तक सुसाइटी से घर से स्कूल से डिफरेंट इफन जगा से जो भी वह सीखता है दन वह सीखिवी चीजों को अपने अंदर डाल के सुसाइटी के लिए जो अच्छे काम करता है वह सारी चीजे इस सोशल का लर्निंग थियोरी में एक्स्प्रेइन करी गई है ठीक है तो कुछ ज्यादा नहीं है इसमें बस यह है तो यह था हमारा आज का थियोरी आफ सोसाइटी जो हमने कवर कर रहा और मुझे उमीद है कि आपको अच्छे समझाया होगा बाकि कोई भी डाउट होगा तो थे क्या बाइ